हलो दोस्तों आज इस वीडियो में समझते हैं कि बेनिफेक्टर वोड का इंगलिश मेनिंग हिंदी मतलब और इसे सेंटेंस में कैसे प्रयोग कर सकते हैं इसका इंगलिश मेनिंग है person who gives money और other help to a person or cause इसका हिंदी मतलब है कारी, पुन्योत्मा, सन्रक्षक, हितकारी या भलाई करने वाला सेंटेंस में कैसे प्रयोग करते हैं समस्ते हैं पहला सेंटेंस से सीवची generous benefactor to the library यानि वो उस्तकाले के लिए एक उधार दाता थी दूसरा सेंटेंस से, the hospital was named in honor of his principal benefactor यानि अस्पताल का नाम इसके प्रमुवदाता के सम्मान में रखा गया था तीसरा सेंटेंस से, the local charities found in him a generous benefactor यानि तानियों दान दाताओं ने उन्हीं एक उधार परवकारी पाया इसी के साथ मिरते एक ने वीडियो में इस सही चैनल के साथ जुड़े रही है, चैनल को like, share, subscribe कीजिए, इस वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद